नमस्कार दोस्तों, स्फटिका भस्म फिटकरी को तवे पर गर्म करके बनाई जाती है। तवे पर गर्म करने पर इसमें जो जल का भाग होता है वह निकल जाता है और शेष स्फटिका भस्म बचती है। जब इसे तवे पर गर्म किया जाता है तो यह पहले फूलती है, इसी कारण स्फटिका भस्म को फिटकरी का फूला भी कहते हैं। स्फटिका भस्म और स्फटिक भस्म में बहुत अंतर है। स्फटिका भस्म फिटकरी को कहते हैं, जबकि स्फटिक एक सफ़ेद रंग का पारदर्शी पत्थर होता है जिससे मालाएँ बनती हैं और जिस पर ऋषि मुनि बैठकर तपस्या करते हैं। फिटकरी या स्फटिका को बनाने पर यह खाने योग्य हो जाती है। अगर हम स्फटिका भस्म का अंतः प्रयोग या औषधि के रूप में खाने में उपयोग करते हैं तो बहुत कम मात्रा में इसे खाना चाहिए, नहीं तो उल्टी या वॉमिट होने लगती है। इसकी सुरक्षित मात्रा या डोज 75 मिलीग्राम है, जो वयस्कों के लिए है। स्फटिका भस्म रस में कषाय होती है, इसी कारण इसका उपयोग शरीर में निकलने वाले खून को रोकने में किया जाता है, चाहे वह खून मुँह के मसूड़ों से निकले या किसी घाव से निकले या पाइल्स या बवासीर से निकलने वाला खून हो। साथ ही यह अच्छी एंटीपायरेटिक भी है, अर्थात यह ज्वर या फीवर को कम करती है। नेत्र रोगों में भी इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही यह शरीर की खुजली आदि में भी बहुत अच्छा कार्य करती है, परंतु इस भस्म का उपयोग हमेशा चिकित्सक की देखरेख में ही करना चाहिए, नहीं तो यह आपको हानि पहुंचा सकती है।